Hello dear students, how are you all? Hope so you all are good. बच्चों हमने एक सीरीज शुरू की हुई है जिसको हमने क्या नाम दिया है, Biology Surrounding Us. जिस सीरीज के अंदर हम डिस्कस करते हैं जो हमारे इलेवन ट्वेल्थ से नीट से रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं वो हमारे सराउंडिंग में कैसे रिलेट किए जा सकते हैं, राइट। पिछली सीरीज में हमने बेनियन ट्री के अंदर रूट्स की मॉडिफिकेशन को पढ़ा, राइट। आज जो हम लेके आए हैं वो आपके लिए लेके आए हैं क्लास ट्वेल्थ। ट्वेल्थ के अंदर जब आप चैप्टर पढ़ते हैं थर्ड यूनिट के अंदर ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, जिसके अंदर एक टॉपिक आता है ड्रग्स से रिलेटेड, राइट। Drugs में आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ड्रग्स को पढ़ते हैं, उसके अंदर आपको एक पिक्टोरियल, उम, व्यू में आपको दिखाया गया है, क्या आपको धतूरा प्लांट दिखाया गया है, राइट। धतूरा बेसिकली क्या है, एक जीनस है और धतूरा स्ट्रोमिनियम प्लांट का साइंटिफिक नेम है। अब इस जीनस के अंदर, इस जेनेरा के अंदर नाइन स्पीसीज हैं जिनका डिफरेंट डिफरेंट रोल है। धतूरा स्ट्रोमिनियम बेसिकली जिसको हमने, अ, एज एन ट्रेडिशनल नेम में, एज एन आप बात करेंगे लोकल नेम में आप धतूरा उसको बोलते हैं, वो हमने यहाँ फाइंड आउट किया। जैसे हम विजिट कर रहे थे हमारे फील्ड के अंदर तो हमने एक चीज देखी, वो जो प्लांट है बच्चे वो आज आपको दिखाने वाले हैं। एक्चुअल में वो कैसा दिखता है, देखो बच्चे ये इसके फ्लावर हैं, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर क्या है, ये देखो, ये इसका एंथर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। ये एंथर आपको दिखाई दे रहा है। जैसे ही मैंने पेटल्स को अलग किया तो आपको डिफरेंट एंथर्स आपको ऑब्जर्व हो रहे होंगे, ठीक है। ये इसके लीव्स हैं। अब ये धतूरा प्लांट, इसका यूज क्या है, ये बेसिकली ट्रेडिशनल मेडिसिन में इनका यूज है, दैट मींस आयुर्वेदिक मेडिसिन में इसका यूज है। तो ये एक मेडिसिनल प्लांट की तरह काम करता है। उसके अलावा इसका यूज ड्रग पर्पज के लिए किया जाता है। जो हमारी बुक में दिया हुआ है एनसीईआरटी के अंदर, वो यही बताया हुआ है कि किस तरीके से इसका यूज किया जाता है हेलुसिनेशन पर्पज के लिए, राइट। अब जैसे ही हमने यहाँ फाइंड आउट करने की कोशिश की, धतूरा के साथ साथ हमें साइड में एक प्लांट दिखा। देखो अब दोबारा से ये देखते हैं ये प्लांट किस चीज का है। ये प्लांट आप देखेंगे तो ये किसके साथ रिलेट कर रहा है, ये प्लांट रिलेट कर रहा है हमारा भांग के साथ, ठीक है। जिसको हम साइंटिफिक तरीके से अगर हम बात करें तो क्या नाम देंगे, उसको नाम देंगे बच्चे Cannabis sativa, जिसके लीव्स को यूज किया जाता है, ठीक है, हेलुसिनेशन पर्पज के लिए यूज किया जाता है, जिसका डायरेक्ट इफेक्ट किसके ऊपर पड़ता है, हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर पड़ता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम काम करना बंद कर देता है, हेलुसिनेशन कोज कर देता है, और जो हमारी बॉडी के अंदर एक्टिविटीज हैं वो क्या हो जाती हैं, इनहेंस हो जाती हैं, राइट। ये थी आज की जानकारी जिसमें हमने नेचर के अंदर किस तरीके से धतूरा प्लांट ऑब्जर्व किया, उसके साथ साथ हमने क्या किया बच्चे, भांग या फिर हम Cannabis sativa जिसको हम बोल रहे हैं वो किस तरीके का दिखता है। होप सो ये जो आपको इन्फॉर्मेशन है वो यूजफुल लगी होगी, आपने उसको रिलेट किया होगा साइंटिफिक तरीके से एज वेल एज आप नेचुरली कैसे है और उसका क्या यूज है। Thank you so much, stay connected with us.